मैं 30-40 मिनिट से बोल रहा था, लेकिन करन्ट पहुंचे पहुते इतनी देर लगी है बहुत सी जुब्लाइट का इसाई होता है मैं कॉंग्रेस के साथ से जरा पूछना चाहता हूं क्या आपने कभी बुपेंद्र कुमार दक्ता का नाम सुना है दादा आप कंग्रेस में चलेगे कॉंग्रेस के लिए जानना बहुत जरूरी है और जो यहां नहीं है उनको भी जानना जरूरी है भुपेंद्र कुमार दक्ता देश के इस सुतीस तरोड नागरिकों से कहना चाहता हूँ C.A.A. इस बिल से इस एक से हिंदुस्तान के किसी भी नागरिक पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव होने वाला नहीं है चाहे वो हिंदु हो, मुस्लिम हो, सीक हो, इसाई हो किसी को नहीं होने वाला इस से भारत की माइनुरिटी को कोई नुक्सान होने वाला नहीं है फिर भी फिर भी जिन लोगों को देश की जंता ने नकार दिया है वो लोग बोड़ में की राजनीटी करने के लिए ये ठेल ठेल रहे हैं और मैं जड़ा पूठना चाहता हूँ मैं कॉंग्रेस के लोगों से विछे सुथ से पूठना चाहता हूँ जो माइनॉरिटी के नाम पर माइनॉरिटी के नाम पर अपनी राजली की लोटिया सेखते रहते हैं क्या कॉंग्रेस को 84 के दिली के दंगे याद है क्या माइनॉरिटी के साथ क्या वो माइनॉरिटी नहीं थी वो माइनॉरिटी थी कही था क्या आप उन लोगों के हमारे स्टीक बाईयों के गले दे तायर बांच बांच करके उनको जला दिया था इतना ही नहीं तीक दंगों के आरोपियों को जेर में तक बेजरे का काम आपको ने किया नहीं इतना ही नहीं आप जिन पर आरोप लगे हुए है तीक दंगों को बढ़ताने के जिन पर आरोप लगे है उनको आज मुक्षे मत्री बला देते हो ठीक दंगों को अरोपियों को सजा दिलाने में उन हमारी विद्वा मासाओं को तीन तीन बसकत नयाई के लिए इंतजार करना पड़ा क्या वो माइनरिटी नहीं थी क्या हम माइनरिटी के लिए दोतों सवाजों होंगे क्या यही अपते तरीके होंगे मानिय अद्जी कॉंग्रेस पार्टी जिसने इतने सानों तक देश में राज़ किया आज वो देश का दुर्भाग्य है कि जिसके पास एक जिम्मेवार विपस्के रुपे देश को अपेक्षायती वो आज जलत रास्ते पर चल पड़े हैं ये रास्ता आपको भी मुसिबत पैड़ा करने वाला है देश को भी संकट में डालने वाला है और ये शेतावन में इसले दे रहा हूँ हम सब को देश की चिंता होनी चाहिए देश के उजवल भविश की चिंता होनी चाहिए आप सोचिए अगर राजस्तान की विधान सबा कोई निरने करे कोई ववसा खड़ी करे और राजस्तान में कोई मानने को तयार नहों जलते जुलूस निकाले हिंसा करे आज जनी लगाए आपकी सरकार है क्या सिटी बनेगी मद्द प्रदेश आप वहां बैठे है मद्द प्रदेश की विधान सबा कोई निरने करे और वहां की जनता उसके ख़लाप इसी प्रकार से निकल पड़े क्या देश ऐसे चल सकता है क्या क्या एनार्गी का रास्ता और इसलिए और इसलिए आपने बहुत कुछ दिया है आपने इतना गलत किया है इसलिए तो वहां बैठना पड़ा है कि आपके कारणामों का ही परणाम है कि जनता ने आपको माँ बिठाया और इसलिए लोग सांत्रिक तरीके से देश में हर रेक को अपनी बात बताने का हाथ है लेकिन जूत और अप्वाएं सला करके लोगों को गुम रहा करके हम कोई देश का भ़ला नहीं कर पाएंगे और इसलिए मैं आज समिधान की बाते करने वालों को विशे सुप से आगरे करता हूँ आईए समिधान को सम्मान करें आईए मिल बैट करके देश कर आएं आईए देश को आगे ले जाएं फाइल ट्रिलियन डॉर एकोनोमी के लिए एक संकल्प लेकर के हम चलें आईए देश के पंदरा करोर परिवार जीन को पीने का सुद्द जल नहीं मिल रहा है वो पहुँचाने का संकल्प करें आईए देश के हर गरीब को पक्का धर लेने के काम को हम मिल करके के आगे बढ़ें ताकि उनकों पक्का धर मिलें आईए देश के किसान हो मश्वारे हो पसुपालग हो उनकी आए बढ़ाने के लिए हम कामों को सबलता पुर्वक आगे बढ़ाएए आए हर पंचाय को broadband connectivity दे आएए एक भारत स्वेश भारत बनाने का संकल पले करके हम आगे बढ़े मान्य दग्जी भारत के उजवल भविश्च के लिए हम मिल बैठ करके आगे चले इसी एक भावना के साथ मैं मान्य राजपत करते हुए मैं मेरी मानी को राम देता हूँ आपका भी मैं विश्चा अभार येश्चा करता हूँ